नमस्कार दोस्तों, KS Field पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं उन निवेशकों की जिन्होंने अब से कुछ समय पहले कुछ कंपनियों के खिलाफ शिकायत दर्ज की थी। शिकायत ये थी कि हमारा पैसा, हमारा इतना लाख रुपए या हमारे इतने हजार रुपए इस कंपनी में जमा है और जब पैसा देने का समय आया तो ये कंपनी जो है फरार हो गई, कंपनी पैसा लेकर भाग गई। ऐसे में दोस्तों आपको पता है देश भर के अंदर हजारों कंपनियां थी जहां निवेशकों का पैसा जमा था। अब बहुत बड़ी खबरें निकल कर आई हैं। खबरें बड़ी इसलिए हैं क्योंकि निवेशकों ने कंपनी के खिलाफ जो शिकायतें दर्ज की थी दोस्तों वो अब वापस ली हैं। अब आप समझ रहे हो, सबसे पहले अगर आपने किसी कंपनी में पैसा लगाया है, वो पैसा आपका नहीं मिला तो आप शिकायत कर रहे हो पुलिस में जाकर, आप कह रहे हैं कि उस कंपनी में हमारा पैसा है, आपने शिकायत दर्ज की। उसके बाद जब पैसा देने की बात आई या कंपनी के जो मालिक थे उनको सजा देने की बात आई तो यही निवेशक जिन्होंने पैसा इन्वेस्टमेंट किया था, यही निवेशक ये कह रहे हैं सर हम नहीं जानते ये मालिक कौन है, हम अपनी शिकायत जो है वापस ले रहे हैं। लोगों का पैसा वापस कैसे मिलेगा? अगर शिकायतें वापस लेंगे तो पैसा कैसे मिलेगा? अगर हम pacl India limited की बात करेंगे, P C, pacl India limited online payment की बात करेंगे, saharaindia की बात करेंगे, बहुत सारी कंपनी है। तो ऐसे में अगर मानकर चलिए pacl India limited online payment की बात करते हैं, आपने एक लाख रुपया जमा किया है, किसी कारणवश लैंड अलॉटमेंट यस हो गया, अब प्रशासन आपसे कह रहा है कि अगर आपको पैसा वापस लेना है तो आप जो है pacl india के खिलाफ जो है मुकदमा दर्ज करिए। अब जब मुकदमे की बात आती है तो आप मुकदमा दर्ज कर देते हैं। उसके बाद होता क्या है कि मुकदमा दर्ज करने के बाद जब कोर्ट में केस जाता है और वहां पर यह कहा जाता है कि साहब आप जानते हैं क्या ये pacl के जो है कंपनी के मालिक हैं, अब आप वहां पर दोस्तों ये कहते हैं कि नहीं सर हम तो जानते ही नहीं ये कौन है, हम तो मालिक को जानते ही नहीं और हमारी जो कंप्लेन थी हम वापस ले रहे हैं। तो यही केस निकल कर आया, निवेशक अपनी कंप्लेन वापस ले रहे हैं। पैसा मिलना दोस्तों ऐसे लोगों का बहुत मुश्किल है और ये कंप्लेन क्यों वापस ली जा रही है वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ और एक और बड़ी खबर निकल कर आई है दोस्तों। अब से पहले आपने देखा होगा, अगर हम बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले मैं यहां पर आपको दिखा दूं कि pacl का जिन फिर आया सामने आएगा बोतल से बाहर, पूर्व विधायक स्पीकर राणा केपी समेत आएंगे सरकार के निशाने पर। बात करेंगे दोस्तों तो pacl कंपनी में अभी जो है एक हजार करोड़ रुपए का घोटाला देखने को मिला है। अब ये कौन सी कंपनी है, अब से पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों, आप बहुत सारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करते होंगे। pacl कंपनी की अगर हम बात करते हैं तो भारत के अंदर दो pacl कंपनी है, एक है pacl India limited online payment, ये भी pacl है। दूसरी कंपनी है pacl जो है, जो कि जिसका नाम है दोस्तों Punjab alkalies and chemical limited, दोनों pacl से हैं। अब जो pacl कंपनी है दोस्तों जिस हम, जिसकी हम बात कर रहे हैं वो एक ऐसी कंपनी थी जहां पर निवेशकों ने पैसा लगाया है। जिस इस कंपनी की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, ये वो कंपनी है जो कि केमिकल बनाती है, पंजाब के अंदर है। अब सुनिए, अब से पहले बहुत सारे यूट्यूब चैनल ऐसे थे जो कि आपको ये बताते थे कि देखिए एक हजार लोगों का पैसा आ गया, पांच सौ लोगों को पैसे मिल गए, बीस बीस हजार मिल गए, पचास हजार मिल गए, यहां पर देखिए इनके अकाउंट में ट्रांसफर हो रहे हैं। दोस्तों वो झूठी खबरें थी, झूठी भी नहीं थी, पर वो जो pacl की खबर थी दोस्तों वो Punjab alkalies and chemical company की खबर थी, जो कि आपको बार बार बताया गया।
ऐसे आज की तारीख में बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जिनको ये नहीं पता है कि pacl का काम क्या है, pacl किस तरीके से आई, pacl पैसा वापस कैसे देगी। पर बहुत सारे कंपनी, बहुत सारे जो यूट्यूबर हैं दोस्तों, वो अपना जो है यूट्यूब चैनल खोलकर बैठ गए। बस pacl देखते हैं आप लोग और उनकी वीडियो देखने लगते हैं, ये जानने की कोशिश नहीं करते कि वास्तव में वीडियो सही है या गलत है। तो ये सिर्फ और सिर्फ मैंने इसीलिए आपको बताया कि जो दूसरी pacl है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, Punjab alkalies and chemical limited, इसमें भी दोस्तों लगभग 1000 करोड़ रुपए का घोटाला सामने देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो है ये भी हाई कोर्ट में जो है केस चल रहा है। तो आप इस pacl कंपनी को अपने वाली pacl कंपनी यानी कि pacl India limited के साथ जो है समझ ना लें, ऐसा ना समझे कि ये वाली कोई खबर आपको बता दे और आप ये समझ बैठे। अब चलिए मुद्दे की बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, नई दुनिया आर्टिकल में छपी जो है जानकारी है, 19 जनवरी 2023 की है, आज 20 तारीख है, कल से कल खबर आई। क्या खबर है दोस्तों? शिकायतकर्ता कोर्ट में पलट रहे हैं, गवाही इसलिए बड़ी सजा से बच रहे हैं। दोस्तों गवाही नहीं दे पा रहे हैं इसलिए सजा से जो है जो कंपनी के मालिक है वो बच रहे हैं। बहुत सारी कंपनी आई है, यहाँ पर आप देख भी सकते हो, शहर में चिटफंड कंपनी ने लोगों को दोगुना धन जो है देने के लालच में कि आप अगर सौ रुपए देंगे तो हम दो सौ रुपए देंगे, बहुत सारी कंपनियों ने जो है निवेशकों से पैसा इकट्ठा किया। इसके बाद कंपनी के डायरेक्टर एजेंटों के खिलाफ थाने में केस दर्ज हुए क्योंकि इन्होंने पैसा वापस नहीं करा। अब प्रशासन ने चिटफंड कंपनियों की संपत्ति कुर्क कर ली, कुर्क कर ली, यानी कि जिन कंपनी के खिलाफ लोगों ने शिकायत की थी कि हमारा पैसा इस कंपनी में है, उसकी संपत्ति कुर्क कर ली गई। केसों में पुलिस ने चालान पेश कर दिए, उनमें से 20 केस में जो सत्र न्यायालय ने फैसला सुना दिया। पुलिस ने केसों में से निवेशकों को गवाह बनाया, यानी कि जिन लोगों का पैसा जमा था वही गवाह बनाए गए, लेकिन गवाह कोर्ट में मुकर रहे हैं, यानी कि गवाही देने देने ही नहीं जा रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि हम नहीं जानते साहब, क्यों? इसी कारण चिटफंड कारोबारियों की कारोबारियों की प्रमुख धाराओं में सजा नहीं हो रही है। भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम की धारा के तहत सजा मिल पा रही है, जो कि धारा है 34। सजा में दो छह महीने से लेकर दो साल तक सजा होने का प्रावधान है। पर यहाँ पर बहुत सारे ऐसे केस देखने को मिले हैं जहां पर जो है जो निवेशक है जिन्होंने पैसा लगाया था वो गवाही नहीं दे रहे हैं। चार केसों में आरोपियों को छह साल की सजा हुई, चार केस और थे जिसमें चार चार साल की सजा हुई, नौ केसों में छह साल छह महीने से लेकर दो साल के बीच की सजा हुई और बीस जो है ट्रायलें अभी लंबित हैं, यानी कि ट्रायलें अभी लंबित हैं जिनमें फैसला आना बाकी है। 125 केसों की जांच पुलिस के, के पास लंबित है जिनके चालान न्यायालय में आने हैं। तो मेरा कहने का मतलब है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो अभी कम से कम 125 के आसपास और ऐसी कंपनी है जिनके खिलाफ केस दर्ज चल रहे हैं, पर लोग जो है शिकायत जिन्होंने की थी अब वो गवाही नहीं दे रहे। ऐसे में दोस्तों एक कंपनी निकल कर आती है जिसका नाम है के एम जे के डायरेक्टर फरार चल रहे हैं, ये ट्रायल पर उपस्थित नहीं हुए। अन्य केसों का भी यही स्थिति है। जून 20 केस में फैसला आया, उससे भी बड़ी संख्या में आरोपी फरार हैं, लेकिन कोर्ट उनकी स्थायी वारंट जारी कर घोषित फरार घोषित कर दिया है, यानी कि फरार हैं। अब एक और कंपनी की बात करेंगे, परिवार डेयरी के संचालकों ने करोड़ों रुपए हड़प लिए, दो साल की सजा इसको मिली है। परिवार डेयरी में पचास हजार से अधिक लोगों का इन्वेस्टमेंट है, समझ रहे हो। परिवार डेयरी जो कंपनी है उसमें भी पचास हजार लोगों का पैसा लगा हुआ है। तीस दिसंबर 2022 को कोर्ट ने परिवार डेयरी के मामले में फैसला सुनाया और आठ लोगों को दो दो साल की सजा सुना दी। चलिए अब एक और चिट फंड कंपनी थी दोस्तों जिसका नाम था चिट एंड धन। इसमें जो है इसके जो मालिक है जो चलाने वाले हैं दोस्तों उनको छह महीने की सजा मिली है। अब एक और कंपनी थी दोस्तों इसका नाम था गरिमा स्टेट।
इसमें जो है दोस्तों, इसका इसमें जो है संचालक व पूर्व विधायक को छह महीने की सजा मिली। ऐसे ही कुछ और भी कंपनी है जिनमें दोस्तों ये केस चल रहे थे, पर अब जो है ये कहीं ना कहीं छह महीने की, सात महीने की, आठ महीने की सजा काट रहे हैं। अब ये जो गवाही वाली बात है, ये जिन लोगों का पैसा था वो गवाही क्यों नहीं दे रहे हैं, क्यों मुकर रहे हैं, वो मैं आपको बात बताऊंगा। इससे पहले आप ये देखिए, चिटफंड के केसों में जिन निवेशकों की गवाही, जिन निवेशकों को गवाह बनाया गया वह कोर्ट में आकर गवाही से पलट रहे हैं, आरोपितों को पहचानने से इनकार कर रहे हैं, इसी वजह से कम सजा हो रही है। और भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम की अधिनियम के तहत चिटफंड कंपनियों को दोषी ठहराया जा रहा है, इसीलिए सजा कम हो रही है। अब ये बहुत सारी दोस्तों यहाँ पर देखने को मिली। अब देखिए यहाँ पर दो चीजें हैं दोस्तों, एक जो यहाँ पर धाराएं लगाई गई हैं, यानी कि भारतीय रिजर्व अधिनियम की धाराएं के तहत इसमें छह महीने से दो साल तक की सजा मिलने का प्रावधान है। अब जो निवेशक है उनको पता है कि यार मानकर चलो कि हमने किसी कंपनी के खिलाफ केस कर दिया, उसको छह महीने की सजा हो गई, पैसा तो हमारा फिर भी नहीं आया। कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि यार ये जो जो ये कंपनी वाले हैं ये हरामी लोग हैं, ये जो है ऐसे लोग हैं कि इनसे पंगा लेना ठीक नहीं है, पता नहीं पैसे वाले लोग हैं क्या कुछ कर देंगे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो निवेशक हैं, जो कमजोर निवेशक हैं, उनको ये डर है कि अगर छह महीने की सजा हमने इनको करवा दी, गवाही दिला दी, या दो साल की भी सजा हो गई, पैसा हमारा नहीं मिला, तो उसके बाद हम पंगा और इनसे ले लेंगे, मतलब पैसा तो हमारा गया ही गया, दुश्मनी और हम ले लेंगे। तो ये डर भी निवेशकों के अंदर है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो प्रावधान है ना सजा का, वो सिर्फ और छह महीने से लेकर दो साल है। अब मानकर चलिए आपने दस बीस बीस लाख रुपए जमा कर दिए, बंदे को इसको दो साल की सजा हो गई, ये छूट गया, पैसा आपका तब भी नहीं मिला। तब है अगर सजा ज्यादा हो या सजा मान लो ज्यादा, या तो ज्यादा होनी चाहिए अगर निवेशकों को पैसा नहीं मिल रहा है, या फिर कम से कम आपका पैसा वापस हो जाए। तो निवेशक यहाँ पर एक तरीके से डर भी रहे हैं, गवाही नहीं दे रहे हैं। बहुत सारे उनके दिमाग में जो है यहाँ पर बातें चल रही हैं कि अगर हम गवाही देते भी हैं कोर्ट में जाकर, तो एक तो इस व्यक्ति से हमारी दुश्मनी हो जानी है, दूसरा अगर इसकी जान पहचान हुई, कुछ हुआ तो छह महीने की सजा काटने के बाद ये वापस आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो हमारे कानून है दोस्तों उसमें सजा का प्रावधान कम है, इसीलिए जो निवेशक है दोस्तों वो डर रहे हैं। ऐसे में दोस्तों एक और खबर निकल कर आई है saharaindia की। saharaindia से ये खबर निकल कर आई है कि saharaindia की जो आ, आ, चा, चार सोसाइटी है जिसमें लाखों लोगों का भुगतान होना था, फिलहाल दोस्तों इन पर जो पैसा रिफंड होना था उस पर रोक लगा दी गई है सहारा की तरफ से। चौदह लोगों का नाम आया है। कौन कौन सी कंपनी है दोस्तों? तो गढ़वाल में दोस्तों ये चल रही थी, इसमें से एक कंपनी है saharaindia की सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी, दूसरी है हमारा इंडिया क्रेडिट सोसाइटी, तीसरी है सहारियन यूनिवर्सल मल्टीपर्पज सोसाइटी और चौथी है मल्टीपर्पज सोसाइटी। ये जो है इन कंपनियों में लोगों के लाखों रुपए लगे थे। ऐसे में फिलहाल इन कंपनी का भुगतान बंद है, जो लोग भी इनमें निवेश किए थे उनका पैसा नहीं मिल रहा है। अब एक और खबर निकल कर आई सहारा से दोस्तों, सहारा कंपनी के जो मालिक हैं सुब्रत राय, उन्होंने उनकी जो शाखा है दोस्तों, यानी कि लखनऊ के अंदर जो उनके ऑफिस हैं, वहां पर अपने स्टाफ को ये बोल दिया है कि अगर आप लोग किसी भी एजेंट के दबाव में आएंगे या आप किसी भी निवेशक के दबाव में आकर कंपनी के खिलाफ गलत बात करते हैं, कंपनी के खिलाफ गलत बोलते हैं या कंपनी पर यह प्रेशर बनाने की कोशिश करते हैं कि जल्द से जल्द जो है निवेशकों को पैसा दिया जाए, तो ऐसे में आपकी नौकरी को भी खतरा है और आपके लिए भी खतरा है। अगर सहारा में सहारा कंपनी के साथ काम करना है तो आपको सहारा के नियम मानने पड़ेंगे। बाकी जो केस है वो न्यायालय में चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, जो भी होगा उसे हम देख लेंगे। कोई भी हमारी कंपनी का जो कर्मचारी है वो बाहरी किसी भी व्यक्ति के जो है बातों में ना आए, और अगर उसकी बातों में अपनी बातें मिलाता है या उसकी बातों में अपना तालमेल मिलाता है तो ये कहीं ना कहीं सहारा के जो एम्प्लॉय हैं उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो ऐसी खबरें भी दोस्तों कुछ समय पहले देखने को मिली थी। तो ये सारी खबर थी जो कि मैंने आपको बताया दोस्तों, तो कि किस तरीके से फिलहाल भारत के अंदर चारों तरफ, पूरे भारत की बात करेंगे दोस्तों, अलग-अलग कंपनियों में काम जो है बहुत गलत तरीके से चल रहा है। जो छोटी-छोटी कंपनियां दोस्तों उसमें निवेशकों को पैसा नहीं मिल रहा है। सजा की बात कर रहे हैं तो छह-छह महीने में छूट जा रहे हैं। सहारा का पैसा दोस्तों ये भी इन चार कंपनियों में नहीं मिलेगा। और इसके साथ साथ सहारा के जो एम्प्लॉय हैं, जो स्टाफ है, उसको भी सहारा श्री की तरफ से बताया गया है कि आप जो हैं बाहरी किसी व्यक्ति की बात नहीं मानेंगे। pacl india की बात करेंगे दोस्तों तो फिलहाल ऑनलाइन जो डॉक्यूमेंट है वो लिए जा रहे हैं और अब आने वाले समय में बड्स एक्ट कई जगह लागू कर दिया गया है, तो इसका भी फायदा देखने को मिलने वाला है। फिलहाल ओवरऑल मैंने बहुत सारी कंपनियां इसलिए पकड़ी हैं ताकि इनकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए। फिलहाल इस पर आपके क्या विचार है कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।